सो ये क्लिप आप देखोगे, ये नेक्स्ट डे की क्लिप है जिसमें काफ़ी सारे फ्लावर्स अब खिल गए इसमें और बहुत सारे फ्लावर्स हैं ऐसे, अगर एक पूरी हेज में लगे हों तो बहुत ब्यूटीफुल लगते हैं। डिफरेंट डिफरेंट कलर्स में आते हैं ये फ्लॉक्स। ये भी देखो, ये भी एक फ्लॉक्स की ही वैरायटी है जो कि स्टार तरीके का है और ये भी काफ़ी सुंदर लगता है, एकदम पर्पल से कलर में है, पर्पल एंड वाइट का कॉम्बिनेशन है। अब आपको ज़्यादा नज़र आएगा एंड रियली ब्यूटीफुल। छोटे छोटे से फ्लावर बड़े क्यूट लगते हैं। देन uh, उसके साथ साथ और कौन कौन से फ्लावर्स यहाँ पे मेरे गार्डन में खिले हैं, मैं वाइट की वेट कर रही हूँ बेसिकली इसमें कि वाइट कोई निकलेगा तो आपको दिखाती हूँ मैं और कौन से फ्लावर्स खिले हैं, क्योंकि अभी तो स्प्रिंग सीज़न है और फ्लावर्स का बेस्ट टाइम है तो बहुत सारे फ्लावर्स अभी भी खिल रहे हैं। सो, चलिए इसके ऊपर से ही स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे तो ब्यूटीफुल से रोजेज़ हैं, ये देखो पिंक एंड ऑरेंजेस सा शेड है इसका रोज़ का, और ये बहुत ब्यूटीफुल है। देन इसके बाद यहाँ पे भी पिंक कलर का एक फ्लावर है, दोनों के शेड्स में वेरिएशन है, हालांकि लाइट कलर में ही है दोनों, लेकिन फिर भी दोनों के शेड में वेरिएशन है और बहुत सुंदर लग रहे हैं खिले हुए। यहाँ पे एक रेड कलर का देसी फ्लावर था जो कि स्पेंड हो चुका है। अगेन यहाँ पर रोजेज़ कहीं ना कहीं पे लगते ही जा रहे हैं और बर्ड्स भी आ रही हैं। ये खिले हुए हैं काफ़ी दिनों से, इनफैक्ट पंद्रह बीस दिन से खिले हुए हैं और ये अब स्पेंड हो चुके हैं और इनको मैं जल्दी ही कट कर दूँगी। इसके ऊपर ये मैक्सिकन पिटूनिया, इसने अपनी ग्रोथ लेनी स्टार्ट कर दी है, जैसे कि हल्की हल्की गर्मी भी है अब। और एक पॉट को मैंने आ, मतलब एक प्लांट को मैंने रिपॉट भी कर दिया यहाँ पर। ये बड़े वाले पॉट में आप देख रहे हुआ था हमारे पास आ, वो पाइनएप्पल का लगा हुआ था प्लांट, उसमें कुछ ग्रोथ नहीं हो रही थी तो मैंने इसको निकाल दिया। और इसके ऊपर यहाँ पर ये छोटे छोटे पॉट्स में लगे हुए, ये आप देखोगे डॉग फ्लावर, देखो बचपन में ऐसे खेलते थे ना हम इनसे, याद होगा अगर आपको, इस तरीके से, इस तरीके से ये बोलते हैं फिर। <laughs> तो यहाँ पे ये पिंक कलर में है, देन यहाँ पे वाइट भी हैं, कुछ खिल गए हैं कुछ और स्पेंट भी हो चुके हैं। अगेन यहाँ पर मैक्सिकन पेटूनिया ही है, इसने अपनी ग्रोथ स्टार्ट कर दी है। क्रिसेंथेमम वाइट वाली, ये तो खुद से ही निकला है जगह जगह, मैंने इनको जहाँ पर निकले थे वहीं पे रहने दिया। जो छोटे पॉट में है वो छोटी ग्रोथ लिए हुए है, लेकिन स्टिल उसमें ग्रोथ बहुत अच्छी है और काफ़ी अच्छी शूट्स हैं। फ्लावर्स देखो, बडिंग देखो। इसके बाद यहाँ पे भी मैंने एक छोटे से प्ला, प्लांटर में लगाया था इसको। देन आप देख पाओगे कि इसमें भी फ्लावर्स आए हुए हैं और इसमें भी काफ़ी सारी बड्स बन गई हैं। फ्रेंड्स उसके बाद आता है मेरा ये आम का पौधा, जो कि आप देखोगे मैंने टेन इंच के क्ले के पॉट में लगाया हुआ है ये, और अब बहुत इसमें फ्लावरिंग स्टार्ट हो गई थी दिसंबर के मंथ से ही, और अब इसमें छोटी छोटी अम्बियाँ लगी हुई आपको नज़र आ रही होंगी। आई होप इस सीज़न में कुछ इससे मिल पाए। लास्ट सीज़न में भी इसमें कुछ लगी थी अम्बियाँ, लेकिन फिर वो ग्रोथ नहीं ले पाई थी, तो होपफुली देखते हैं क्या होता है आगे सीज़न में।
उसके बाद ये मेरा मौसमी का प्लांट है, इसमें भी भर भर के फ्लावर्स आए हुए हैं। छोटे से एट इंच के गमले में ही लगा है ये तो फिर भी इसने फ्लावरिंग कर दी है। उम्मीद मुझे बहुत कम है कि ये कुछ फ्रूट्स देगा, बट अगर जिस तरीके से फ्लावर्स भी आ जाते हैं ना तो वो भी बहुत सुंदर लगते हैं। ऐसा लगता है कि एटलीस्ट ग्रोथ तो हो रही है प्लांट में। तो जब भी हम इसको बड़ा कंटेनर देंगे तो होपफुली इसमें कुछ फ्रूट भी लग पाएगा। बट अभी के लिए तो इसमें फ्लावर्स हैं और फ्लावर्स खिल रहे हैं, एक आधा कुछ पॉलिनेट भी हो गया तो बहुत खुशी की बात है। अभी तो मुझे ये फ्लावर्स देखकर इतनी खुशी हो रही है क्योंकि ये जनरली हम लोग ये, ये इस तरीके के प्लांट्स अपने घर में लगाते नहीं हैं और जब कुछ इस तरीके में फ्लावर्स या कुछ ग्रोथ देखने मिलती है तो बहुत अच्छा लगता है। और इसके बाद ये मेरा अमरूद का प्लांट है, इसने भी ग्रोथ ली हुई है, नई नई शूट्स आ रही हैं। ये चीकू का प्लांट है, इस पर भी जल्दी I think flowering start हो जाएगी। देन इसके बाद यहाँ पर आप देख पाओगे कि ये राई के सीड्स हैं, कुछ इसमें सीड्स बन गए हैं और वो सूख गए, दोबारा इसने फ्लावरिंग कर दी है और बहुत सुंदर फ्लावर्स आए हैं। इसके बाद अगेन इसमें सीड्स आ जाएंगे। जो ये सूखे हुए सीड्स दिख रहे हैं आपको, इसको मैं सीड्स निकाल लूँगी, अदरवाइज़ ये सीड्स यहीं पे गिर जाएंगे और फिर कोई फ़ायदा नहीं इसको वेट करने का। प्यारे से स्टॉक के फ्लावर्स आप देख पाओगे। और ये स्टॉक है या फिर ये कैंडी टफ्ट है, आप मुझसे शेयर कीजिएगा। वैसे तो मैंने जब सीड से लगाया था इसको तो स्टॉक बोल के ही लगाया था, तो बट लास्ट जब मैं लास्ट टाइम जब मैंने लगाए थे तो वो कैंडी टफ्ट उस टाइम <laughs> मुझे पता लगा था क्योंकि उस तरीके से लेबल किए हुए थे। तो आप बताइएगा कौन सा फ्लावर है। देन ये आप देख पाओगे ये भी अगेन राई के फ्लावर हैं और बहुत सुंदर लगते हैं, ब्यूटीफुल से। और इनको देखकर हमें सबको वो गाना तो याद आता ही होगा D D L J movie का, तो one of my favourite song है। और ये भी इस, इस तरीके से छोड़ दो ना, अगर आप फ्लावर्स चाहे आपको इसमें सीड नहीं भी लेने तो भी अच्छे लगते हैं क्योंकि पॉलिनेटर्स को काफ़ी अट्रैक्ट करते हैं। और ये ब्राइट येलो कलर होता है ना तो बहुत अच्छा आपके garden में एक लुक देता है। तो अगर आपको पैसे बिल्कुल नहीं खर्च करने तो आप सिंपल से राई के दाने लो या सरसों के दाने लो, अपने garden में किसी भी खाली पॉट में डाल दो, तो टाइम होने पर वो फ्लावरिंग ज़रूर करेंगे। देन ये आप देखो गजानिया कितनी प्यारी खिली है, मतलब फुल सन में ये बहुत सुंदर लगती है। बड़े बड़े फ्लावर्स हैं इसके, काफ़ी एक्सपेंड भी हो रहे हैं। और ये मैंने लास्ट ईयर सेव किया हुआ था, उस वही वाला क्रिसेंथेमम है। इसमें देखो सीड्स बन गए, इनको मैं हटा देती हूँ और इसको हटा के मैं इसी गमले में डाल देती हूँ। अगर नए पॉट्स, नए फ्लावर्स आएंगे, नए प्लांट्स आएंगे तो फिर इसी में मुझे नए प्लांट्स मिल जाएंगे। और एकदम ब्राइटनेस ऐसे मन कर रहा है इनको हग कर लो, <laughs> मतलब अब इसको आप कट करके वास में भी लगा सकते हो ना। ये देखो कितने प्यारे हैं ये, बहुत ब्यूटीफुल है। तो प्लीज़ अगर आपको अच्छे लगे हो तो इसी बात पे लाइक कर दीजिएगा वीडियो को, फ्री का लाइक है। सब्सक्राइब कर लीजिएगा अगर आपने अभी तक नहीं किया है। और वीडियो अच्छी लगती हो तो फिर आप कुछ कमेंट में भी मुझसे शेयर कर सकते हो, जो भी आपको कहना आप मुझसे कमेंट बॉक्स में शेयर कर सकते हो। ये धनिया है, धनिया भी फ्लावरिंग हो रही है, तो स्प्रिंग सीज़न है तो अच्छी खासी चीज़ें हैं जिन पे फ्लावरिंग हो रही है, मतलब काफ़ी सारी चीज़ें हैं जिन पे फ्लावरिंग हो रही है। ये भी अगेन राई का ही एक पौधा है और चलिए दूसरी तरफ आपको लेके चलती हूँ अपने garden के, जहाँ जहाँ राई हमने लगाई हुई थी वहाँ वहाँ फ्लावरिंग हो रही है। और इसी के ठीक सामने यहाँ पे क्रिसेंथेमम्स हैं छोटी वाली, ये वॉलंटरीली उगाई थी, मैंने लगाई नहीं थी और हर साल ये ऐसी ही लग जाती हैं। और अब स्प्रिंग में बहुत अच्छी फ्लावरिंग होती है इस पर और छोटे छोटे फ्लावर्स बहुत प्यारे लगते हैं और अबंडेंस में खिलते हैं और खिलते हैं तो देखते ही ब्यूटी इनकी बनती है। और किसी भी कंटेनर में लगा दो, जैसे मैंने आपको पहले दिखाया, छोटे कंटेनर में भी आपको फ्लावरिंग दे देगा। बड़े कंटेनर में लगाओगे, जैसे कि ये ग्रो बैग में लगा है, तो बहुत ज़्यादा फैल जाएगा और बहुत ज़्यादा फ्लावरिंग करेगा। छोटे कंटेनर में कम करेगा, बट एटलीस्ट फ्लावरिंग तो करता ही है। ये देख पाओगे आप, बहुत ब्यूटीफुल है ये। उसके बाद फ्रेंड्स ठीक इसके ऊपर यहाँ पे टमाटर का प्लांट है, ये भी काफ़ी अच्छी फ्लावरिंग कर रहा है। और कुछ दो प्लांट्स मैंने यहाँ न्यू लगा दिए थे, उसमें भी फ्लावरिंग स्टार्ट हो गई है। और इसी के ऊपर एक नए कंटेनर में आपको दिख रहा होगा काफ़ी सारा झुंड है, ये है रेडिश के फ्लावर्स। रेडिश के फ्लावर्स हैं। इसके बाद आपको इसमें सीड पॉड्स मिलते हैं और सीड पॉड्स उनको मुंगरे भी कहते हैं, उसकी आप सब्ज़ी बना सकते हो, मुंगरे या सिंगरे शायद बोला जाता है, तो उसकी आप सब्ज़ी बना सकते हो, एडिबल होते हैं, खा सकते हैं आप उसे। और मूली का प्लांट एक ऐसा प्लांट है ना जिसके सारे पार्ट्स ऑलमोस्ट एडिबल होते हैं। आप फ्लावर्स की सब्ज़ी बनाइए या फिर आप इसके सिंगरों की सब्ज़ी बनाओ या फिर आप इसकी मूली पत खाइए या फिर पत्ते खाइए, तो ये काफ़ी अच्छा और हेल्दी प्लांट है जो कि हमें ज़रूर से विंटर्स में लगानी चाहिए वेजिटेबल ये। और छोटे से जगह में भी आपको ग्रोथ मिल जाती है, बहुत गहरा प्लांट नहीं भी लो, अगर सात आठ इंच का भी प्लांट ले लेते हैं तो उसमें भी आपको मूली डिसेंट साइज़ की मिल जाएगी। Then यहाँ पर बहुत ही प्यारे पर्पल हार्ट के फ्लावर खिले हैं और ये तो सदाबहार है प्लांट, पूरे साल चलता है, आप कभी भी इसको सीज़न में ग्रो कर सकते हो और बहुत ईजिली लगते हैं, ये मल्टीप्लाई भी हो जाते हैं और मेंटेनेंस भी काफ़ी ईजी है। हाँ, बहुत ज़्यादा धूप में जब ये रहते हैं तो पत्तों का डी डी कलरेशन हो जाता है, बट फिर भी ये है कि डाई नहीं होता है पौधा। Then यहाँ पर एक मटर का पौधा है जिसमें फ्लावरिंग हो रही है, मटर हमने ले लिए थे। अगेन इसमें भी फ्लावर्स आने वाले हैं। ये जुकिनी का प्लांट है और बेबी में फीमेल फ्लावर्स आप देख पा रहे होंगे। ये क्रिसेंथेमम्स हैं जो कि लास्ट ईयर खिली, लास्ट डेज में खिली थी और अब ये ड्राई हो चुकी हैं, सूख चुकी हैं। इसके सीड्स मैं कलेक्ट करने की कोशिश करूँगी, होपफुली ये सीड्स इसमें गिर ना गए हों क्योंकि मैंने काफ़ी दिन हो चुके हैं वैसे इनको सूखे हुए, बट I think seeds भी शायद इसमें से गिर चुके होंगे। तो चलिए ये मैं बाद में चेक करूँगी और अगर नहीं सीड्स कलेक्ट करने हुए तो फिर इन सबको हटा दिए दीजिएगा आपके फ्लावर्स जो अगर स्पेंड हो गए हैं तो, क्योंकि ये नेक्स्ट सीज़न के लिए फिर आप इनको सेव कर सकते हो।
Then ये है पालक, इसमें भी फ्लावरिंग जल्दी होने वाली है, मतलब सीड्स बनने वाले हैं। और ये बैंगन के पौधे हैं, ग्रोथ इनकी अच्छी हो रही है और इसमें अभी आप देख पाओगे कि फ्लावरिंग स्टार्ट हो चुकी है और होपफुली जल्दी इसमें बैंगन भी मिल पाए। Then ये हमारे प्यारे से पैंजीज, एक पॉलिनेटर यहाँ पर आपको दिखा होगा। Then ये डिफरेंट डिफरेंट इसमें खिलते हैं फ्लावर्स और बहुत ब्यूटीफुल अगेन ये हैं। येलो कलर्स है तो येलो कलर तो काफ़ी ब्राइट लगता ही है garden में, एकदम ब्यूटी ऐड करता है। बट ये जो सॉफ्ट कलर्स होते हैं ना, जिस तरीके से ये पर्पल आप देख रहे हो, लाइट सा इसमें कलर है, एक डार्क का भी शेड है। मुझे तो इस तरीके के फ्लावर्स भी काफ़ी पसंद आते हैं, चाहे लाइट हो चाहे डार्क कलर के फ्लावर्स हों, बट फ्लावर्स तो बस मन खुश कर देते हैं। तो ये पर्पल कलर में आप देख पाओगे, पर्पल डार्क में है, ये लाइट में है और इनकी अलग ही ब्यूटी मेरे garden में देखने को मिल रही है। लास्ट ईयर भी मैंने लगाए हुए थे, बहुत सुंदर लगते हैं। और ये कलर जो है वो डिफरेंट है इस बार के वैसे सारे, ये इनमें से कोई भी कलर मेरे पास लास्ट ईयर नहीं था। Then ये आप देखोगे अगेन ये बहुत ब्यूटीफुल है। ये तो सिर्फ छोटे से कंटेनर में लगे हुए हैं, सिक्स इंचज़ के कंटेनर में, और ये अगेन सिक्स इंचज़ के वर्टिकल कंटेनर, हॉरिजॉन्टल कंटेनर में लगा हुआ है। तो आप देख पाओगे काफ़ी अच्छी फ्लावरिंग ये कर रहे हैं। उसके बाद यहाँ पर हमारे पास ये स्ट्रॉबेरी के प्लांट्स हैं जो कि हमने सीड से ग्रो किए थे। मैंने आप लोगों के साथ सारे वीडियो शेयर किए हैं। उनको अलग अलग प्लांट्स पे मैं पॉट्स में मैंने ट्रांसफ़र कर दिया है, उनकी ग्रोथ आपने देखी। और बोगनविलिया मेरे ये अगेन फ्लावरिंग पे आ गए हैं और ये देख रहे हो इनके एजेस पे आपको फ्लावर्स मिलेंगे छोटे छोटे, अभी निकलने स्टार्ट हो रहे हैं। Then उसके बाद यहाँ पर पेटूनियाज हैं, इन्होंने अगेन पूरे मेरे garden में जो कहते हैं ना कि एक ब्यूटीफाई किया हुआ है garden को। और ये देख पाओगे आप, मतलब मैं ज़्यादा क्या बोलूँ, ये सुंदर ही इतने हैं कि अपने आप में मतलब इनकी सुंदरता जो है ना पूरी है। तो ये दो शेड के आ रहे हैं इसमें और ये प्लांट एक ही है, आप देख पाएंगे दो शेड्स हैं, एक पर्पल है एक मजेंटा सा है। ये थोड़ा स्पेंड हो गया तो इसको हटा देती हूँ मैं यहाँ से। इसके बाद यहाँ हैंगिंग प्लांटर, ये मेरे पाँच से छः साल पुराने हैं, पाँच से छः साल तो नहीं शायद, बट चार चार पाँच साल पुराने हैंगिंग प्लांटर हैं। तो अब तो ये प्लास्टिक है तो फिर ये ज़्यादा ख़राब अभी हो ही जाते हैं इतने सालों में। Then इसके बाद ये भी एक प्लांट है, इसमें भी देखो डिफरेंट वैरायटी के फ्लावर्स जो हैं वो एक ही प्लांट में आ रहे हैं, देख रहे होंगे आप। ये देखो कुछ प्लेन है इसमें, शेड में भी वेरिएशन है और then इनके पैटर्न में भी वेरिएशन है। ये देख पा रहे होंगे आप, तीन चार तरीके के फ्लावर्स एक ही प्लांट में है। तो इस तरीके के हैंगिंग प्लांटर्स में भी आप पेटूनिया लगा सकते हैं। दूसरे कॉर्नर में मैं आपको ले आई हूँ, ये डहलिया के प्लांट्स हैं जिनको हमने सीड से ग्रो किया था। फ्लावरिंग पे आ गए हैं ये, बर्ड्स इसमें बननी शुरू हो गई हैं, बर्ड्स मुझे नज़र आ रही हैं और बहुत जल्दी इसमें फ्लावर्स खिल जाएंगे। वैरायटी का मुझे कोई ध्यान नहीं है कौन सी वैरायटी है ये, बट हाँ ये ज़रूर है कि अब ये जल्दी फ्लावर्स इसमें देखने को मिलेंगे।
एंड इन्हीं के ठीक नीचे एक कंटेनर में मैंने एक आइस प्लांट लगा दिया था, जो कि अब फ्लावरिंग कर रहा है। और आप देखोगे येलो कलर का शेड इस पर निकल के आया है और बहुत ही सुंदर तरीके से फ्लावरिंग कर रहा है। काफ़ी सारी बर्ड्स इसमें आ गई। छोटी छोटी कटिंग्स मैंने यहाँ विंका की भी तैयार की हुई हैं, उसमें भी फ्लावरिंग हो रही है। देन इसके बाद ये वर्बीना है, वर्बीना के तीन चार प्लांट्स थे, ये भी फ्लावरिंग करते ही जा रहे हैं। मैंने इनको भी रिवाइव किया है और नई ग्रोथ भी आप देख पाओगे इसमें, पुराने जो है वो सूख गया है। डायंथस भी कॉन्टीन्यूस फ्लावरिंग करता ही जा रहा है, दो तीन प्लांट्स ये भी मैंने लगाए थे, आई थिंक चार थे पौधे डायंथस के, तो ये भी अपने आप में फ्लावरिंग बहुत अच्छी करते हैं, लेस मेंटेनेंस प्लांट होते हैं। और ये कैलेंडुला जो मैंने सीड से ग्रो किए थे, और ये हमारे नेबर्स हैं, नेबर्स की हमारे यहाँ पर छोटी सी क्यारी बनाई है, उन्होंने मेथी लगाई थी, देन उसमें भी अब फ्लावरिंग स्टार्ट हो चुकी है, बहुत जल्दी इन्हें मेथी के सीड्स मिलेंगे। देन ये अगेन छोटे छोटे हैंगिंग बास्केट्स में कैलेंडुला लगी है और ये भी आप देख पाओगे रेड कलर में डायंथस है। काफ़ी सारे फ्लावर्स आते जा रहे हैं। तो विंटर फ्लावर्स में आप यही है कि जैसे जैसे फ्लावर्स पेंट होते रहते हैं आप उनको हटाते रहो तो आपका जो प्लांट है वो लंबे समय तक फ्लावरिंग करता रहेगा। प्लस आप उसमें मैन्योर वगैरह ऐड करते रहो फिफ्टीन से ट्वेंटी डेज़ में, तो आपके फ्लावर्स जो हैं वो पूरी विंटर सीज़न में आपको बहुत सुंदर और बहुत अच्छी फ्लावरिंग देते रहेंगे। उसके बाद ये आइस फ्लावर्स हैं, काफ़ी सारे फ्लावर्स तो स्पेंड भी हो गए हैं बट काफ़ी सारे खिलते भी जा रहे हैं और जो स्पेंड हो रहे हैं मैं उनको हटाती जा रही हूँ। कुछ एक मैंने सीड्स के लिए भी रख लिए हैं, सीड पॉड आप देख पाओगे। और अभी तो मैंने बस जितना मेरे पास स्पेस थी मैंने लगा दिए थे, मुझे लगा नहीं था कि फ्लावर्स इसमें लगेंगे बट फ्लावर्स तो अबंडेंस में लगे हैं और डिफरेंट शेड्स में आए सारे फ्लावर्स। काफ़ी अच्छा लगता है जब कोई, कोई फ्लावर्स या कोई वेजिटेबल आप सीड से लगाते हो, क्योंकि उसकी ग्रोथ देखने में ही मज़ा आता है। और ये सरप्राइज़ जैसा होता है कि जब हमने सीड लगा दिया बट हमें पता नहीं है कि कौन सा फ्लावर निकलेगा, कौन से कलर का निकलेगा, तो जब उसमें कलर आता है तब एक सरप्राइज़ जैसा होता है कि अच्छा ये कलर आया है, तो काफ़ी अच्छा लगता है। और फिर ये भी पता लगता है कि अच्छा अगली बार हमें ये कलर तो ऐसा होता दिखता है और दूसरा हमें नेक्स्ट टाइम कौन सा कलर लेना है फिर या कौन सा कलर लगाना है, तो वो भी थोड़ा प्लान करने में हेल्प मिलती है। देन अगेन ये कैलेंडुलास ही हैं, डिफरेंट शेड्स में हैं। सो फ्रेंड्स सारे फ्लावर्स जो मेरे गार्डन में लगे हैं मैं आप लोगों को इस वीडियो में शेयर कर रही हूँ। वीडियो थोड़ा सा लंबा हो सकता है तो प्लीज़ आप स्किप मत कीजिएगा, स्किप करते हो तो वीडियो की रैंकिंग अच्छी नहीं आती है। और आप पूरा वीडियो देखिएगा, चाहे टू एक्स पे देख लो अगर ज़्यादा टाइम नहीं है तो। तो ये मैं आपको बता रही हूँ। और इस तरीके से आप सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा चैनल को। और यहाँ पे काफ़ी सारे फ्लावर्स देखो खिले थे कैलेंडुला के, और ये तीन से चार पौधे इसी में लगे हुए हैं, आई थिंक दो तीन तो हैं, और काफ़ी सारी बर्ड्स इसमें आई जा रही हैं। तो आप इनको मेंटेन कर सकते हो, जो सूखी तरीके सूखी पत्तियाँ आपको दिख रही हैं वो हटाते रहो आप। देन इसमें स्पेंट जो बर्ड्स बर्ड्स जो खिल चुकी हैं, कलियाँ जो डाई हो रही हैं, जो सीड्स बना रही हैं, वो सब आप हटाते रहो तो आपके फ्लावर्स चलते रहेंगे।
उसके बाद ये एक मिक्स करके मैंने हैंगिंग बास्केट बनाई थी, इसमें चार से पाँच तरीके के प्लांट्स लगाए थे। ये मैंने नहीं लगाया, ये आप पता है कौन सा प्लांट है ये? ये है कलौंजी का प्लांट, नाइजेला के सीड्स हैं ये। और ये लास्ट ईयर मैंने लगाए थे, अगर आपको याद होगा, अगर आप मेरे को तब से फॉलो कर रहे हैं तो आपको याद होगा। और कब काफ़ी अच्छी फ्लावरिंग उन्होंने तब की थी, इस बार तो मैंने नहीं लगाया, वही सीड रह गया होगा तो उसी से ये जर्मिनेट हो गए। और अब इसमें सीड पॉट भी बन चुका है और ये चार से पाँच तरीके के फ्लावर इसमें खिल रहे हैं। ये डॉग फ्लावर है अगेन वाइट कलर में और ये क्रॉस पॉलिनेशन से वाइट कलर आया, अदरवाइज़ मेरे पास डार्क कलर का पिंक था, उससे क्रॉस पॉलिनेट हुआ तो फिर ये वाइट आ गए एंड then light pink मैंने आपको पहले दिखाया। ये स्वीट विलियम के हैं फ्लावर्स और ये भी मैंने लगाए थे, इसमें फ्लावरिंग स्टार्ट हो गई है। तो आप देखोगे इस तरीके से स्वीट विलियम के फ्लावर्स सबसे बड़े थे, फिर then फ्लॉक्स के फ्लावर्स आ गए और ये नाइजेला खुद ही निकल निकल के आए। Then सामने की तरफ मैंने स्नैपड्रैगन्स भी लगाए थे और फ्लॉक्स के कुछ फ्लावर्स हैं इसमें, वो भी अभी खिल रहे हैं, बर्ड्स बर्ड्स पे आ गए हैं और जल्दी ही वो खिल जाएंगे। और धनिया पे भी फ्लावर्स आ गए, धनिया लगी हुई है इसमें <laughs> अपने आप से लगी वो भी। Then again ये पेटूनियाज हैं, बहुत ही ब्यूटीफुल अगेन। और मैं बहुत ज़्यादा क्या बोलूँ, मेरे पास शब्दों की कमी हो जाती है तो इसलिए मैं कई बार बस ब्यूटीफुल ब्यूटीफुल करती रह जाती हूँ, बट आपको देख के समझ आ रहा होगा, स्पेक्टेकुलर वंडरफुल कुछ भी कहिए आप, तो जो आपको अच्छा लगता है। और ये देखो, ये कितना प्यारा स्टार वाला पेटूनिया है ये। एंड then इसमें भी काफ़ी सारे कलर्स आते हैं। मेरे पास आप देखोगे कि चाहे एक एक प्लांट ही है, मतलब वैरायटी अलग अलग है, लेकिन सारे प्लांट्स की शेड अलग है और वैरायटीज़ भी अलग हैं पेटूनियाज़ की, तो काफ़ी अच्छा लगता है। मतलब वैरायटीज़ में जाना मुझे ज़्यादा अच्छा लगता है बजाय कि एक ही चीज़ ग्रो करे, क्योंकि इसके इससे ना आपका एक्सपीरियंस थोड़ा वाइड हो जाता है कि कौन सी चीज़ कैसी लगती है, अच्छा ये भी वैरायटी आती है इसमें, तो इस तरीके से। और, और डिफरेंट डिफरेंट चीज़ें हैं garden में देखने को मिलती हैं। एक ही तरह की चीज़ लगाओ मुझे उसमें ज़्यादा इंटरेस्ट आता नहीं है। और यहाँ पे भी आप देखोगे कि ये फाइव टू सिक्स इंचज़ की बास्केट्स हैं जिसमें मैंने पेटूनिया लगाए हुए हैं अगेन। तो मैंने किसी भी प्लांट प्लांटर में लगाया, इसको हैंगिंग बास्केट में लगाया, मैंने इसको मिट्टी के गमले में लगाया, मैंने इसको छोटे से प्लांटर में भी लगाया, then आपने देखा मैंने इसको रेलिंग प्लांटर्स में भी लगाया। तो हर गमले में मुझे अच्छे फ्लावर्स मिले, अच्छे रिजल्ट्स मिले इसके। हालांकि इनिशियली कुछ तीन चार सीडलिंग्स मर भी गई थी, क्योंकि तब वो क्या कहते हैं ना, जो सीज़न की बारिश नहीं होती है, जब अक्टूबर में हम लगाते हैं इनको, तो वो कुछ बारिश की वजह से ख़राब हो जाते हैं, ज़्यादा बारिश झेल नहीं पाते। तो बट जब एक बार स्टेबल हो जाते हैं तो फिर पूरे सर्दियों में आपको, इनफैक्ट सर्दियों क्या मतलब स्प्रिंग सीज़न और जब थोड़ी गर्मी भी आ जाती है अप्रैल के एंड तक, मई में भी कई बार फ्लावरिंग देखने को मिल जाती है। ये वाला प्लांट है, इसमें रेड कलर के फ्लावर्स लगते हैं और ये सूख गया था पीछे दो तीन, I think over watering की वजह से जब बारिशें हुई थी तो ये थोड़ा ज़्यादा ही uh, ये ख़राब हो गया था प्लांट, बट then इसने अपने आप को रिवाइव कर लिया। अब आपको ग्रीनरी इसमें नज़र आ रही होगी। Then again हम इस कॉर्नर में आ गए हैं, यहाँ नीचे की तरफ देखोगे अगेन सीड से लगाए हुए नेस्टर्शियम्स हैं, काफ़ी सारे फ्लावर्स इसमें लगे और अब इसमें फ्लावर्स से सीड बनते जा रहे हैं और जहाँ पर इसके सीड्स गिरेंगे फिर अगले सीज़न में ये खुद से ही इसमें काफ़ी सारे प्लांट्स बन जाएंगे और फिर इनको मैं थोड़ा ज़्यादा क्वांटिटी में लगाने की कोशिश करूँगी।
अभी तो अब देख रहे हो सीड्स सूख रहे हैं और कलेक्ट भी कर सकते हो वैसे तो बट मैं ज़्यादा कलेक्शन में जा नहीं रही हूँ इस बार, मैंने कुछ <laughs> ज़्यादा सीड्स कलेक्ट नहीं किए हैं। और फिर ऐसा होता है सीड्स कलेक्ट करने के चक्कर में हमको प्लांट को छोड़ना पड़ता है, फिर देन हमारे कंटेनर्स जो हैं वो बिज़ी रहते हैं और बिज़ी रहते हैं तो फिर ये होता है कि हम बाकी चीज़ों की प्लानिंग नहीं कर पाते सीज़न के हिसाब से ना, तो इसलिए थोड़ा मैं ज़्यादा सीड्स की तरफ नहीं जा रही हूँ। अभी जब तक ये फ्लावरिंग कर रहे हैं तब तक मैंने इनको छोड़ा हुआ है और देन फिर मैं उसके बाद ये कंटेनर खाली करके कुछ और लगाने की कोशिश करूँगी। जैसे अब गर्मियाँ आ रही हैं तो गर्मियों के फ्लावर्स लगेंगे, पॉर्चुलाकाज हैं, देन मेरे पास सनफ्लावर्स भी पड़े हुए हैं, मिनिएचर भी और बड़े वाले भी। और ये वाइल्ड फ्लावर है, ब्लू से कलर का आप देखोगे, ब्लू हल्का पर्पल, ये खुद से ही लगा गया है। और अभी तो फ्लावर्स हैं इसमें, पर ये मैं निकाल ही दूँगी वैसे। सो फ्रेंड्स, ये थे सारे फ्लावर्स जो कि मेरे terracegarden में खिले हुए हैं। ये खुद से ही मैंने सारी मेहनत की है इनके ऊपर। एंड देन मैंने कुछ सीड से ग्रो किए, कुछ सैपलिंग्स भी लेके आई, खुद से सारी कंटेनर्स जो है वो तैयार किए, पॉट्स वगैरह। आई होप आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा होगा, फ्लावर्स से भरा हुआ, कलर से भरा हुआ। और अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दीजिएगा वीडियो को, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, अपने विचार कमेंट बॉक्स में शेयर कीजिएगा। मैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में मिलूंगी, तब तक के लिए stay happy, stay blessed, keep gardening. Thank you so much for watching and bye bye.